Strawberry पकाने की प्रक्रिया में जटिल जैव रासायनिक और शारीरिक परिवर्तन शामिल होते हैं जो फल में रंग, स्वाद, सुगंध और बनावट के विकास की ओर ले जाते हैं। strawberry का पकना एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जो पौधे से फल तोड़े जाने के बाद होती है। पकने की प्रक्रिया के दौरान फल अपनी चीनी सामग्री, अम्लता और सुगंधित यौगिकों में परिवर्तन से गुजरता है। फल भी नर्म होकर लाल रंग का हो जाता है, जो पकने का संकेत है। strawberry का पकना तापमान, आर्द्रता, प्रकाश और ethylene gas सहित कई कारकों से प्रभावित होता है। strawberry 60 और 70 डिग्री Fahrenheit और उच्च आर्द्रता के स्तर के बीच के तापमान पर सबसे अच्छे से पकते हैं। सूरज की रोशनी के संपर्क में आने से पकने की प्रक्रिया तेज हो सकती है और फलों में चीनी की मात्रा बढ़ सकती है। Ethylene gas एक प्राकृतिक पौधा हार्मोन है जो strawberry के पकने को भी उत्तेजित कर सकता है। एथिलीन का उत्पादन फलों द्वारा या अन्य फलों या सब्जियों द्वारा निकटता में किया जा सकता है।